हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बात करने वाले हैं। जो क्वेश्चन है six x square minus thirteen x plus six equal to zero को गुणनखंड विधि से हल कीजिए। देखिए गुणनखंड विधि से कह रहा है इसे हल करना है तो बहुत ही आसान है। तो आप शुरू से अंत तक केवल आप वीडियो में बने रहिए। आपको हंड्रेड परसेंट आपको नहीं आता है तो आपको हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूँ आपको ये वीडियो समझ में आएगा। तो अगर आपको समझ में आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा। तो देखिए गुणनखंड विधि में आप क्या करें तो सबसे पहले एक बार हल जो लिखते हैं उसे क्वेश्चन को उतार लें। तो six x square minus thirteen x plus six equal to zero, ये क्वेश्चन हो गया। जब भी आप गुणनखंड विधि से चलेंगे हल करने के लिए तो इसका एक फार्मूला होता था द्विघात समीकरण वाला, A x square plus b x plus c equal to zero. ये वाला जो फार्मूला होता था ये इसी से देखिए, इसी से मिलता जुलता ये है। तो इसको क्या करते हैं, जो भी जो सी होता है हमारा अचर पद होता है, अचर पद को ये में गुणा कर देते हैं, मतलब एक्स स्क्वायर के गुणांक में गुणा करते हैं। तो इसके और इसमें गुणा करेंगे तो इसका छह गुणे छह हमारा छत्तीस हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं छह गुणे छह इक्वल टू थर्टी सिक्स, यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जब इतना आ गया, छत्तीस आ गया, तो आपको क्या करना होगा कि अपने एकदम आप स्वयं आप मतलब क्या कहते हैं स्वतंत्र हैं इसे आप लिखने के लिए कि ऐसा इसका गुणा करना होगा कि गुणा करने पे छत्तीस आ जाए और जोड़ने पे हमारा क्या हो जाए, तेरह आ जाए। ठीक, देखिए दोस्तों यहाँ पे क्यों जोड़ा जा रहा है ये भी मैं बता दूं। जब भी यहाँ पे साइन जो भी दिया रहेगा जोड़ने का तो वो जोड़ा जाएगा और घटाने का दिया रहेगा तो घटाया जाएगा। देखिए इसीलिए इसमें ये इसमें कहा गया है जोड़ने वाली बात। अब हम बात करते हैं कि मतलब छत्तीस का कौन सा गुणनखंड आपको करना होगा कि गुणा करने पे छत्तीस आ जाए और जोड़ने पे तेरह। तो देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे अगर बारह बारह गुणे तीन की बात करें तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस, लेकिन जब इसको जोड़ेंगे बारह तीन पंद्रह हो जाएगा। तो आगे चलते हैं, आगे देखेंगे यहाँ पे बारह तीन पंद्रह हो जाएगा, तो ये गलत है, ये इसका गुणनखंड है जैसे बारह गुणे तीन नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। अगर आप ये प्रैक्टिस के रूप में लेंगे तो इसे जल्दी से आपको समझ में आएगा। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे नौ चौको छत्तीस, नौ गुणे चार इक्वल टू छत्तीस होता है। यहाँ पे हम बात करें तो नौ प्लस चार आपका क्या आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो ये मतलब सही है, ये मतलब सही है, इसको सही कर लेंगे तो ये हो जाएगा नौ प्लस चार, नौ चौको छत्तीस, नौ और चार यहाँ पे हमको कैसे पुट करना है वो भी देख लीजिए। तो यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर इसको वैसे ही जैसे वैसे रख देंगे और यहाँ पे हम बात करेंगे यहाँ पे माइनस तो माइनस रहेगा।
माइनस रहेगा, अगर हम बात करें तो नौ प्लस चार यहाँ पे लिख लेंगे, नौ प्लस चार, और इस यहाँ पे यक्स लगा देंगे और यहाँ पे प्लस सिक्स लिख देंगे इक्वल टू जीरो। एकदम स्टेप बाय स्टेप, थोड़ा भी घबराइएगा नहीं आप, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर लिख लेंगे और यहाँ पे एक्स से इसमें गुणा करा दीजिए, एक्स से तो इस एक्स का गुणा इधर होगा और माइनस का गुणा इधर होगा। देखिए अगर माइनस के गुणा कराते हैं माइनस नाइन और एक्स हो जाएगा, प्लस प्लस और माइनस माइनस होता है तो माइनस हो जाएगा और चार हो जाएगा और यक्स हो जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा इक्वल टू जीरो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जो मान है इसी तरह पुट किया जाएगा, जैसे इस तरह मैंने बनाया है तो इसको यहीं पे आपको रखना होगा। तो नौ चार तेरह हो जा होता है तो आप ये जानते हैं, तो नौ चार तेरह होता है और नौ चौको छत्तीस ये होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे कॉमन लेंगे, कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या कॉमन होगा, तो थ्री तो कॉमन होगा, तीन दूना छह, तीन तिगुना है, और साथ में यक्स भी कॉमन हो जाएगा। तो थ्री एक्स के अंदर क्या हो जाएगा, तीन दूना छह मतलब टू एक्स माइनस और यहाँ पे थ्री बचेगा, एक्स कॉमन हो गया यहाँ पे और एक्स स्क्वायर है मतलब एक एक्स बचा है, ठीक। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे माइनस क्या कॉमन लेंगे, टू कॉमन लेंगे, ठीक, माइनस टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बचेगा टू एक्स बचेगा, टू एक्स बचेगा और माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और टू यहाँ पे थ्री मतलब दो तिहाई छह इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक। कॉमन ऐसा लिया जाता है कि मतलब दोनों में जो उसका एक तरफ से गुणनखंड हो। देखिए अगर चार का करते हैं तो दो गुणे दो हो जाएगा और छह का करते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, तीन गुणे दो हो जाएगा। तो ये दोनों कॉमन है, देखिए दो बचा तीन बचा, तो यहाँ पे दो बचा है तीन बचा है, ठीक। इसी तरह इसमें है तो यहाँ पे हम, हम देख लेते हैं, छह का करेंगे तो छह का करेंगे तो तीन गुणे दो हो जाएगा और नौ का करेंगे तो क्या तीन गुणे तीन हो जाएगा, तो तीन गुणे तीन हो जाएगा तो मतलब तीन यहाँ पे हो गया, तीन और तीन कॉमन हो जाएगा और दो और तीन बचा तो दो और तीन यहाँ पे हो गया है, ठीक। बहुत ही सिंपल है, अगर आप प्रैक्टिस के रूप में लेंगे तो ये जल्दी से आपको समझ में आएगा। अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं और भी। तो आगे क्या होगा आपका, देखिए एक कोष्टक में जो है इसको किनारे कर लेते हैं, टू एक्स माइनस थ्री एक कोष्टक में और एक कोष्टक में थ्री एक्स माइनस टू हो जाएगा, एक कोष्टक में इक्वल टू जीरो हो गया। अब हम बात करते हैं आगे की, तो इसका दो मान प्राप्त होता है, two x minus three equal to zero और एक मान प्राप्त होगा three x minus two equal to zero. तो यहाँ पे हम बात करें एक्स का मान की, तो एक्स पर और माइनस इधर जाएगा प्लस हो जाएगा तो थ्री, और यहाँ पे गुणा इधर आएगा तो भाग हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे हम बात करें तो एक्स बराबर यहाँ से क्या इतना प्राप्त होगा, टू अपान थ्री। तो यहाँ पे एक्स का दो मान है आप, आपको प्राप्त हो गया। मतलब ये गुणनखंड विधि से हल करने का सिर्फ सबसे सिंपल तरीका आपको एक एक स्टेप कर कर मैंने बताया है।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिलहाल था इस वीडियो में गुणनखंड विधि से, अगले वीडियो में भी आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। तो आप जल्दी से जल्दी आपको चैनल को सब्सक्राइब करना, हर एक सब्जेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे कराया जा रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।